Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 1.5 का क्वेश्चन नंबर फोर कर रहे हैं, जिसमें कहा गया है संख्या रेखा पर अंडर रूट 9.3 को निरूपित कीजिए। सबसे पहले हम एक लाइन लेंगे जिसमें हम 9.3 ड्रॉ कर लेंगे। 9.3 लाइन हमने ली है, इसका नाम रख लिया हमने ए बी। अब हम बी से आगे वन सेंटीमीटर और लाइन ले लेंगे और ये आ गया हमारा सी। अब हम इसे बाइसेक्ट कर लेंगे। जैसे आपको पता ही है बाइसेक्ट कैसे करते हैं। हाफ से ज़्यादा कंपास खोलेंगे, हाफ लाइन से ज़्यादा कंपास खोलेंगे और सी पे लेके हमने ऊपर नीचे दोनों तरफ आर्क लगा ली। अब यहाँ पर ए पे रख करके हम कंपास को ऊपर नीचे आर्क लगा लेंगे और इसके बाद ये जो ये मिड पॉइंट है दोनों का आर्क का, ये आपस में ऐसे हम जुड़ जोड़ लेंगे, लाइन लगा लेंगे और ये हमारा ओ बिंदु आ गया। दिस पॉइंट इज ओ। अब हम ए ओ तक कंपास खोलेंगे। ये देखिए ए ओ तक हमने खोल दिए कंपास और ओ पर हम कंपास रख करके ऐसे आर्क लगा लेंगे हम। ये हमने जोड़ दिया। अब हम बी पर 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। ये हमारा एंगल बन गया बी पर और ये जो पॉइंट है इसे हम डी नाम रख देंगे इसका। और ये जो हमारा बी डी है ये अंडर रूट 9.3 है। और अब हम ये ऐसे इसको ओ डी को भी मिला देंगे आपस में। ये हमने मिला दिया। अब हम क्या करेंगे, बी डी तक कंपास को खोलेंगे, बी डी तक, और हम यहाँ से ऐसे आर्क ले लेंगे, ऐसे, और ये लाइन आगे बढ़ा लेंगे हम। यहाँ से यहाँ तक सी तक वन सेंटीमीटर आगे इसको हम बढ़ा लेंगे। ये वन आ गया, ये टू और ये हमारा इधर थ्री। वन, टू, थ्री। तो देखिए ये जो अंडर रूट नाइन है तो हम अगर अगर सिर्फ हम नाइन लेते हैं तो ये थ्री का स्क्वायर है, मतलब कि थ्री है ये। तो देखिए ये थ्री है, अब नाइन मतलब थ्री आगे और भी है, तो उस तरह से हमारा जो ये निकला है, ये आर्क निकला है, ये हमारा ठीक निकला है क्योंकि ये थ्री से थोड़ा सा ज़्यादा है। ये जो ये पॉइंट है हमारा, ये है हमारा अंडर रूट नाइन पॉइंट थ्री। संख्या रेखा पर हमने अंडर रूट नाइन पॉइंट थ्री को दिखा दिया है। तो इस तरह से हमारा ये सम कंप्लीट हो गया है। तो ठीक है, आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।